हेलो प्रेंट्स वागम को रेसे पियानों मैं सौम्मया सिंग आज हम आपके लिए बिलकुल चॉकलेटी केक बनाने वाले हैं जो बहुत ही असानी से घर पर बनेगा और इसे मैंने बिना अवन के बनाया है बिना अंडे के बनाया है तो चलिए इस केक को बनाना शुरू करते ह हैं सबसे पहले हमें कड़ाई को गरम करना होगा आप चाहिए तो इस केक को भगोने कुकर या अवन में भी बेक कर सकते हैं तो कड़ाई को हम पांसे 10 मेट गरम करेंगी इसे के साथ मैंने एक केक टिन लिया है ये छे इंच गेक टिन है और इसमें हमें सबसे पहले है यह 120 क्राम है इसी के साथ इस में हम ggakला डिया कने हम चॉक्लेट ये बना रहे हैं तो लगबक पांच बड़े मिख ऊंप को पॉड डाल रहे हैं है एक चमच बेकिंग पॉडर एक चमच बेकिंग लुन इन सभी चॉप चाहन का हूं में डालेगी अब इसमें हम आधा कप पिसी हुई चीनी डाल रहे हैं और ये ग्राम में 80 ग्राम है तो इन सभी जो को एक बाद फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यहां मैंने 1-4 cup refined oil लिया है और इसे डाल रहे हैं आप इसके जगाँ melted butter का यूज कर सकते हैं और इसी के साथ मैंने दही लिया है यह हलकी से येलो है condensed milk नहीं है यह घर की जमी हुई दही है तो आधा कप मैंने दही डाला है और ग्राम में यह 100 ग्राम है तो एक बाद फिर से तो तोड़ा करके दूट टालना है और एक नॉर्मल बैटर तयार करना है बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए तो यह बिल्कुल ध्यान रखे और बैटर में लंप्स नहीं होना चाहिए तो यहां हम लगबग आधा कप दूद का यूज कर रहे हैं और इ अगर आपके पास केक टेन नहीं है तो आप घर का जो नॉर्मल भगोना होता है उसे भी यूज कर सकते हैं इसे टाप कर देते हैं तो अब इसे हम कढ़ाई में रख देते हैं तो यहां जो कढ़ाई है यह बहुत ही अच्छी से गरम हो गई है स्टैंड के ऊपर हम केक टेन और इसे ठकक कर medium flame पर लगबग बेग करना है 35 से 40 मेट लगएगा तो इसे ठक देते हैं लगबग 40 मेट हो चुका है और यहाँ जो eggless chocolate cake है या अच्छे से बेग हो चुका है तो इस cake को हमें अच्छे से ठंडा करना है और इसके बाद इसके उपर हम chocolate से icing करेंगे तो यहां मैंने दूद ले लिया है क्योंकि आज हम क्रीम का यूज नहीं कर रहे हैं तो वन थर्ट कप दूद को मैंने गरम कर लिया है साथ मैंने डाक चॉकलेट कमपाउंड लिया है जिसे मैंने रफली चॉप किया है तो इसमें 1 3rd cup दूद डाल रहे हैं वैसे आप क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हम चॉकलेट गनाश बना रहे हैं पर आज हम क्रीम का यूज़ नहीं करेंगे बिना क्रीम के आज हम गनाश को त्यार कर रहे हैं तो मैंने यहां 200 g चॉकलेट लिया है और 1 3rd cup दूद लिया है और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है साथ में इसमें एक बड़ा चमश यानि 1 टेबल स्पून बटर डाल रहे हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यहां जो चॉकलेट गनाश है यह बनकर बिल्कुल तयार है बिना क्रीम की बना है यानि दूसरे से बनाया है तो इस बार आप भी घर पर बहुत यह सानी से बना सकते हैं तो अब हमें सबसे पहले केक्टिन से केक को अलग करना है तो अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप इस तरह केक को बना सकते हैं बहुत ही बढ़िया बनता है यह केक चॉकलेटी है बचों को बसन आने वाला है और बहुत ही ज़्यादा सौट बना है तो अब हमें केक की आइसिंग करना है तो जब भी आप icing कर रहे हों तो ये ध्यान रखें कि केक अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद ही आपको icing करना है तो सबसे पहले हम केक की तीन लेयर कर लेते हैं आज हम इसको उपर से नहीं काट रहे हैं बस इसकी हम तीन लेयर कर रहे हैं आप चाहें तो इसे दो लेयर में भी काट सकते हैं तो यह देखिए केक बहुत ही बढ़िया बना है बलकुल सॉफ्ट है तो अब मैंने एक प्लेट लिया है और इसके उपर एक जाली रखी है जाली के उपर हम केक की एक लेयर रखेंगे और इसके उपर थोड़ा सा गनाश डाल देते हैं और अच्छे से स्प्रेट कर देते हैं तो बिना क्रीम के आप इस तरफ केक बना सकते हैं अगर आपके पास विप क्रीम या अमूल क्रीम नहीं है तो आप मिल्क का यूज़ करें और इस तरह गनाश बनाए और केक को त्यार कर सकते हैं घर पर तो अब मैंने केक की सेकेंड लियर रखी है और इसके उपर भी हमें गनाश को लगाना है इस केक के ऊपर सिरफ का यूज बिलकुल भी नहीं करना है क्योंकि हम गनाश का यूज कर रहे हैं तो अब मैंने केक की थर्ड ले रखी है और इसके बाद हमें केक को पूरी तरह गनाश से कवर करना है यहां जो एस्टरा चॉकलेट है यानि चॉकलेट ग झिहा उसना से का और जो पृणी पूरीत ही और या मैंने जोड़ए वाहतीस कर सकते हैं तो थर्त पृणिया है प्वहदी बढ़िया बना है आप इससे आधीगंटक लिए लीया लग दिन जिसे अच्छे सेत हो जाए और सेबाद स्तुश निविस का सिर्वड पर सकते हैं बहुत ही जदा सौफ चॉकलेटी ये केक है तुमीद है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और इस बार आप इसे घर पर बहुत ही असानी से बनाने वाले हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें और जो लोग नए है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा एक बाफ फिर से मिलते हैं ऐसी एक नई रेसिपी साथ तब तक लिए थैंक यू एंड टेक कियर